दो पहर दो बजे गल्वान घाटी हिमालाई की उचाईयों पर भारतिय सीमा का एक सुधूर वीरान इलाका कॉर्पल एहमद बेस को खबर देते हैं कि फॉवर्ट पोस्ट से जंडा नदारत है सर देखे वहाँ और भी है परवतों पर उस दिन फॉजी कमांडोस अकेले नहीं थे दुश्मन सैनिकों ने गित्पे पत्थरों की आज लेकर फॉजी यूनिट पर धवा भोल दिया कबिन बेस काई स्कॉट थी का भारतिये शेत्र घुसपैटियों से सामना हुआ रिपीट, स्कॉट थी का दुश्मनों के सामना हुआ लेटनेंट सिंग्की पिट्रूल 3 टीम को जिस आखरी विरोधी का सामना करना पड़ा वो थे भूस खलन से गिरे पत्थर और चट्टा और थे अंधेरा चा गया छे घंटे बाद जब लेटनेंट सिंग्की आख खुली तो उनका सर चक्रा रहा था पहाड से हुई पत्थरों की उस बौचार से खरोचों और घावों के साथ उनके सर पर भी चोटाई थी एहमद, धिलो, प्रवी फिर भी उनकी हालत उन दोनों फौजी भाईयों से बैतर थी जो उनके पास बर्फ में शहीर हो चुके थे कम से कम वो जिन्दा तो थे भारती असेना बिना लड़े कभी हार नहीं मानती और फौजी कभी पीछे नहीं हटता ये लड़ाई ऐसे खत नहीं होगी, मैं ऐसा होने ही नहीं दूँगा बहादुरी, भाईचारे और भारत के लिए फौजी